हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार आप सभी का फिर से Digital Tyari पर। मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal की इंग्लिश वाली भी किताब जो है उसका हम सॉल्व कर रहे हैं, जिसके अंदर हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा है तो वो है ratio and proportion, जिसका हम क्या करेंगे Part 6 करेंगे। 5 पार्ट्स जो है अब तक आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो जरूर देखना। एक एक बेसिक से हमने एक एक सवाल सारे सारे किए हैं, ठीक है। शुरू करते हैं हमारे इस पार्ट को, और इस पार्ट में पहला सवाल ये आ गया आपके सामने। एज ऑलवेज, जैसा कि आपको मैं हर वीडियो में कहता हूँ, ट्राई करो, पॉज करो और ट्राई करो, उसके बाद यहाँ पे समझो। देखो क्या कह रहा है ये सवाल, तो ये कह रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी 2 3 और 4 है, इसके अलावा two A minus three B plus four C, ये आपको 33 दे रखा है, तो आपको सी की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। अब देखो इस प्रकार के सवाल में आप क्या कर लो, ए बी और सी की वैल्यू निकाल लो in terms of any constant, मतलब एक साथ में कांस्टेंट असाइन कर लो, ठीक है। जैसे ये 2 लिखा है तो मान लो कि ये टू के है, यहाँ पे 3 लिखा है मान लो ये तीन के है, यहाँ पर ये 4 लिखा है मान लो ये चार के है। ए बी सी की वैल्यू लिख ली, सिंपल सा सवाल है। अब ये यहाँ पे पुट कर लो, ठीक है। तो टू इंटू ए की जगह कितना लिखोगे, two K minus three into B, B की जगह क्या लिखोगे, थ्री के, उसके बाद plus four into four C, C की जगह क्या लिखोगे, फोर के, यहाँ पे लिख लिया मैंने फोर के, ठीक है। और इसके इक्वल में क्या आ जाएगा 33, ये यहाँ पे मैंने लिख दिया देखो 33। अब आगे इसको सॉल्व करना है, ये कितना हो गया फोर के माइनस कितना हो गया नाइन के और प्लस का कितना हो गया सिक्सटीन के, इक्वल में कितना हो गया देखो 33, सही है। 20 और 4 कितने हो गए, 20 और 4, सॉरी 16 और 4 कितने हो गए 20, 20 में से 9 चला जाएगा कितना आ जाएगा 11, यानी 11 के 33 के बराबर है। इसका मतलब के किसके बराबर हुआ 3 के। अगर के 3 के बराबर है तो आपको पूछा है सी की वैल्यू, सी में यहाँ पे रख लो के की जगह 3, तो 4 इंटू तीन कितना आ गया 12, 12 आ गया, मतलब क्या होगा ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। देखो ये आ गया अगला सवाल, ट्राई करें एक बार फटाफट से सभी, उसके बाद समझें। यहाँ पे सवाल में आपको पूछा है कि पी क्यू आर बराबर 1 2 3 है, ये तो गिवन है, पूछा आपको ये है, तो वही सेम चीज करेंगे, पी क्यू आर की वैल्यू यहाँ पे रख लो in terms of any constant. तो जैसे यहाँ पर रूट है तो रूट का रूट लिख लो, 5 का 5 लिख लो, पी की जगह लिख लो वन के, यानी के ही हुआ एक तरीके से, उसका स्क्वायर, प्लस क्यू की जगह लिख लो टू के, तो ये लिख लो 2 और उसका स्क्वायर, उसके बाद आर, आर की जगह लिख लो फोर के और इसका स्क्वायर। देखो बहुत ही बेसिक बेसिक से सवाल है, शुरुआती कुछ सवाल आप, आपको पता ही है इस पूरी किताब में सिंपल होते हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन का लेवल बढ़ता रहता है। अब इसको सॉल्व करना है देखो, तो ये इसमें क्या होगा, ये हो जाएगा फाइव के स्क्वायर, यही होगा फाइव के स्क्वायर, उसके बाद ये हो जाएगा चार के स्क्वायर और ये हो जाएगा सोलह के स्क्वायर। तो 16 और 4 कितने हो गए 20, 20 और 5 कितने हो गए 25, 25 के स्क्वायर कितना बन गया पाँच के बन गया। 25 के स्क्वायर को मैं पाँच के लिख सकता हूँ क्योंकि इसके ऊपर स्क्वायर रूट भी तो लगा हुआ है। आई बात समझ में, यानी इस पूरे की वैल्यू कितनी आई, तो इस पूरे की वैल्यू आई फाइव के।
ठीक है, अब आपको पूछा है कि इन ऑप्शन में से कौन सा सही है। ऑप्शन नंबर सी सही है, क्योंकि ऑप्शन में देखो पांच पी लिखा है और पी को हमने के लिखा है, तो फाइव के ही तो हुआ इनडायरेक्टली ये वाला, तो ऑप्शन सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? सिंपल सा सवाल है, बहुत ही बेसिक सवाल है। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की और, क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 में आपको ए बी सी के बीच में Ratio दे रखा है और आपको ये फाइंड करना है। तो इसके अंदर देखो ए बी सी ये जो है इनकी जगह आप in terms of any constant value रख लो, और फिलहाल आप देख सकते हो सारे के सारे लीनियर और एक ही कांस्टेंट से असाइंड है, तो वो कांस्टेंट तो वैसे भी कटने वाला है, तो आप तो डायरेक्ट वैल्यू ही रख लो। जैसे ए बटा बी कितना दो बटा तीन, बी बटा सी कितना तीन बटा चार, और सी बटा ए कितना चार बटा दो, ये लिख लो चार बटा दो। इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो पूरे को मैं बारह से गुणा कर लूँ, क्योंकि नीचे जो जो लिखा हुआ है ना उन सबका एलसीएम बारह है, तो मैंने पूरे को बारह से गुणा कर लिया, इसको भी बारह से गुणा कर लिया, यहाँ पर इसको भी बारह से गुणा कर लिया, और यहाँ को यहाँ पे जो है इसको भी मैंने बारह से गुणा कर दिया, ठीक है। ये चार बार में कट गया, चार इंटू दो कितना हो गया आठ, ये देखो तीन बार में कट गया, तीन इंटू तीन कितना हो गया नौ, और ये देखो दो बार में कट गया, बारह इंटू दो कितना हो गया चौबीस। तो हमारा आंसर क्या हो गया आठ अनुपात नौ अनुपात चौबीस। आठ अनुपात नौ अनुपात चौबीस का मतलब क्या हो गया, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की और, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। फटाफट से ट्राई करें इसको अपनी तरफ से पॉज करके। अब यहाँ पे समझें, सवाल में आपको दे रखा है कि ए अनुपात बी पांच अनुपात सात है, इसके अलावा सी अनुपात डी इतना है। देखो सी अनुपात डी आपको कितना दे रखा है, ये दे रखा है टू ए अनुपात थ्री बी, सही है। सी और डी का ये अनुपात है, और हमें ए अनुपात बी भी तो दे ही रखा है। ए अनुपात बी कितना है पांच अनुपात सात है, तो इसकी जगह मैं पांच बटा सात भी तो लिख सकता हूँ। तो ये कुल मिलाकर कितना मिल गया, देखो दस बटा इक्कीस मिल गया। कितना मिल गया, दस बटा इक्कीस मिल गया। अब ए अनुपात बी आ गया मेरे पास, सी अनुपात डी भी आ गया मेरे पास, तो वैल्यूज रख लो आप तो। भाई ए को आप पांच के मान लो, बी को आप सात के मान लो, सी को आप दस पी मान लो, और डी को आप इक्कीस पी मान लो, ठीक है। दो अलग अलग Ratio है ना, तो दोनों को अलग अलग एक किसी कांस्टेंट के साथ असाइन कर दिया। अब ए की जगह आप रख लो ये पांच के इंटू सी, सी की जगह आप क्या रखोगे टेन इंटू पी। अब क्या होगा, ये के और पी तो वैसे भी कटने वाला था, आप चाहो तो डायरेक्टली कांस्टेंट भी रख सकते हो, ठीक है। के और पी में अगर आप नहीं कंफ्यूजन होना चाहो, कंफ्यूज नहीं होना चाहो, तो जैसे ए की जगह पांच तो पांच लिख लो, सी है, सी की जगह दस है तो दस लिख लो। उसके बाद देखो बी है, बी की जगह सात है तो सात लिख लो। उसके बाद डी है और डी की जगह कितना इक्कीस है तो ये इक्कीस लिख लो, सही है। इसको करना है हमें फर्दर सॉल्व, तो ये कितना हो गया, ऊपर तो हो गया फिफ्टी और नीचे कितना हो गया, देखो इन दोनों का गुणा, तो ये वन फोर्टी सेवन। तो फिफ्टी डिवाइडेड बाई वन फोर्टी सेवन यानी ऑप्शन सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की और, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है, if A by B is equal to B by C is equal to C by D. तो आपको इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। फटाफट से एक बार पॉज करके ट्राई करें अपनी तरफ से, उसके बाद यहाँ पे समझे। देखो यहाँ पे अगर मैं इन सबको कुछ मान लूँ, जैसे मान लूँ के, तो आप देखोगे ए का मान कितना आएगा बी इंटू के, ए का मान कितना आएगा, तो आप देखोगे ए का मान आ गया बी इंटू के, बी का मान कितना आएगा सी इंटू के और सी का मान कितना आएगा डी इंटू के। और आपको ये Ratio फाइंड करना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस Ratio में ऊपर वाले को तो यूं का यूं रहने दे रहा हूँ, B cube plus C cube plus D cube, इसको तो यूं का यूं रखता हूँ। और बटा में ये जो एक्सप्रेशन दे रखा है A cube plus B cube plus C cube, इनकी जगह मैं वैल्यू रख देता हूँ यहाँ से ए बी सी की। तो आप देखोगे जब यहाँ पर आप रखोगे तो ये क्या हो जाएगा, B cube K cube plus C cube K cube plus D cube K cube, सही है। और सब में के कॉमन है तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, के को कॉमन ले लिया, मतलब के क्यूब कॉमन ले लिया। बचा क्या अंदर, तो आप देखोगे अंदर जो बचा वो है B cube plus C cube plus D cube, क्योंकि के तो बाहर चला गया। अब यहां तक आने के बाद आप देख सकते हो कि ये चीज और ये चीज बराबर है, यहां तक आने के बाद ये चीज और ये चीज बराबर है, तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा वन अपॉन के क्यूब। हमारा आंसर क्या होगा, वन अपॉन के क्यूब। लेकिन सारा ऑप्शन आपको ए और बी के टर्म्स में दे रखा है, तो ऑब्वियस सी बात है ए और बी में निकालना पड़ेगा, तो के नाम की तो कोई चीज ही नहीं है, ये तो हमने मन से माना है। तो आप क्या करो, के की वैल्यू वापस से रख लो जो आपने माना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि के की वैल्यू क्या रखें, यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाएगी। के की वैल्यू ये भी है, के की वैल्यू ये भी है और के की वैल्यू ये भी है। जब आप कोई एक वैल्यू रखोगे यहाँ पर के की, कोई एक, तो आप देखोगे कि आपका आंसर क्यूबिक फॉर्म में आ रहा है, लेकिन आप देख सकते हो सारे आंसर जो है लीनियर है, मतलब पावर किसी की तीन नहीं है। आ रही है समझ में? तो फिर के की जगह क्या रखेंगे, तो आप एक काम करो, यहाँ पर के की जगह क्या कर लो, एक एक बार तीनों को रख लो। भाई तीन के है ना, के क्यूब का मतलब क्या है, K into K into K तीन बार है, तो तीनों ही के की जगह अलग अलग चीजें लिख लो, एक बार ये लिख लो, एक बार ये लिख लो, एक बार ये लिख लो, बात तो वही है। तो हमारा जैसे आंसर हमें मिल रहा है कि एक बटा एक बटा के क्यूब मिल रहा है जैसे, तो इसको आप ऐसा भी तो लिख सकते हो एक बटा के इंटू के इंटू के, और इसकी जगह वैल्यू रख लो, के की जगह पहले ये ए बटा बी रख लो, फिर आप बी बटा सी रख लो और फिर आप सी बटा डी रख लो। आई बात समझ में? तो इतना करने के बाद आप देखोगे कि ये बी बी कट गया, सी सी कट गया, डी ऊपर चला जाएगा, तो फिर हमारा आंसर क्या आया डी, और बटा में क्या बचा ए, तो ये डी बटा ए क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? तो हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी। क्लियर है? थोड़ा अलग, थोड़ा सा यूनिक सवाल है, अलजेब्रा का सवाल है एक तरीके से देखा जाए तो ये भी। आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है देखो हमारा, तो अगला सवाल हमें कह रहा है sixty seven number, sixty nine number question देखो, एक बार ट्राई कर ले अपनी तरफ से। सवाल क्या कह रहा है कि P अनुपात Q तीन अनुपात चार है, R अनुपात S आठ अनुपात पांच है और X अनुपात Y दस बटा छः है, तो आपको ये फाइंड करना है, ठीक है। तो इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, P की जगह, S की जगह और X की जगह इन सब की वैल्यूज रख लो। जैसे P है, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, S लिखा हुआ है, ये वाला S लिखा हुआ है, उसके बाद X लिखा है, यानी ये तीनों अलग अलग Ratio से यूं की यूं वैल्यू दी हुई है, ठीक है। तो आप वैल्यूज रख लो, P की जगह कितना रखोगे तीन, उसके बाद S की जगह कितना रख लोगे, S की जगह पांच, और उसके बाद X की जगह कितना रखोगे तो X की जगह रख लोगे दस। इस तरीके से वैल्यू रख ली।
अब ऊपर वाली तीनों वैल्यू क्या है, अलग अलग Ratio से है, इस वजह से मैं वैल्यू रख सकता हूँ। मान लो कि यहाँ पर ये जो वैल्यू होती वो एक ही Ratio में से दो वैल्यू आती तो उस केस में हमारे लिए यहाँ पर समस्या हो जाती, फिर हमें एक कांस्टेंट असाइन करना पड़ता, ठीक है, क्योंकि फिर वो कटते नहीं। नीचे दे रखा है क्यू आर वाई, तो क्यू की जगह रख लो चार, आर की जगह रख लो आप कितना आठ, और वाई की जगह आप रख लो कितना छः, इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं दो से काट लो पांच बार में कट रहा है, दो से काट लो दो बार में कट रहा है, इसके अलावा तो कुछ कट नहीं रहा है यहाँ पर। तो पाँच इंटू पाँच कितना हो गया पच्चीस, और पच्चीस इंटू तीन कितना हो गया पिचहत्तर, पच्चीस इंटू तीन कितना हो गया देखो पिचहत्तर, सही है। उसके बाद नीचे वाली चीज़ों को अगर हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर ये कितना हो गया अड़तालीस, और अड़तालीस इंटू दो कितना हो गया नाइन्टी सिक्स, कितना हो गया नाइन्टी सिक्स। ये अभी चीज़ें तीन से कट सकती है, तीन से काट देते हैं अपन, पहले ही काट देते हैं, हालांकि कोई बात नहीं, यहाँ पे काट देते हैं पच्चीस, और ये कितना हो गया थर्टी टू, तो पच्चीस बटा बत्तीस यानी ऑप्शन बी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। सिंपल सवाल है ये भी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की और हमारे अगले सवाल को देखो, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपको ये वैल्यू दे रखी है, मतलब ये कि इतनी बड़ी सी एक इक्वेशन दे रखी है और आपको k की वैल्यू फाइंड करनी है। इस पूरे के अंदर आपको क्या करना है, k की वैल्यू क्या है ये आपको फाइंड करना है। तो इसको आप किस प्रकार से कर सकते हो, देखो इसको मान लो पूरे को कि ये पूरा p के बराबर है, मान लो पूरा का पूरा किसके बराबर है, p के बराबर है। तो आप क्या कर लो, इन सब की वैल्यूज रख लो, ठीक है, इन सब की वैल्यूज रख लो। जैसे आप देखो, आप अगर चाहो x का मान तो वो कितना आएगा टू पी, अगर आप चाहो y का मान तो वो कितना आएगा थ्री पी, और अगर आप चाहो z का मान तो वो कितना आएगा, z का मान आ जाएगा फोर पी। ये वैल्यूज आप यहाँ पे रख लो एक बार, ठीक है। आप इन दो को बराबर रख लो, चाहे इन दो को बराबर रख लो, चाहे इन दो को बराबर रख लो, कोई भी दो बराबर ले लो। x बटा दो को मैं बराबर ले रहा हूँ two x minus three y plus five z बटा के के। अब यहाँ पर एक्स वाई जेड की वैल्यू रख लो और सॉल्व कर लो, एक्स के मिल जाएगा, ठीक है। तो x की जगह रख देते हैं टू पी बटा दो बराबर टू इंटू एक्स की जगह टू पी लिखोगे तो टू इंटू टू कितना हो जाएगा फोर पी माइनस वाई की जगह लिखोगे थ्री पी, ये कितना हो जाएगा नाइन पी, और जेड की जगह लिखोगे फोर पी तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी पी, और डिवाइड में कितना आएगा के का के, सही है। अब इसको आगे सॉल्व करना है, दो से दो तो कट गया, आप देखोगे यहाँ पर भी पी कॉमन आके कट जाएगा, यहाँ पर भी पी कॉमन आके कट जाएगा, तो बीस और चार कितने हो गए चौबीस, सही है। चौबीस में से अगर नौ घटा लूँ मैं तो कितना मिलेगा पंद्रह, यानी फिफ्टीन पी, मतलब वो पी तो कट ही गया, पी ये ये जो पी है ना वो सारे के सारे कट ही गए। तो मुझे यहाँ से के कितना मिला, तो के मिल गया फिफ्टीन, फिफ्टीन मिल गया, मतलब ऑप्शन बी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आई बात समझ में? I hope सारे सवाल आपको सही से समझ में आ रहे हैं और एक एक सवाल आप कर भी रहे हो साथ साथ में, ठीक है। ट्राई जरूर करना है सबको। अगला सवाल है सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन, क्या कह रहा है देखो, आपको ये दे रखा है ए बटा बी बराबर है किसके, सी बटा डी के, तो आपको ये फाइंड करना है। ए बटा बी बराबर है किसके, सी बटा डी के, तो आपको फाइंड करना है M A plus N C बटा M B plus N D, ठीक है। इनको सॉल्व करना है अपन को।
तो किस प्रकार से कर सकते हैं, देखो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि ये जो ऊपर लिखा हुआ है इसमें मैं एक बार सी कॉमन लेने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। मैं जब ऊपर सी कॉमन लूंगा तो सी तो बाहर आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर, क्या बचेगा एम, और यहाँ पर आ जाएगा ए बटा सी प्लस यहाँ पर क्या बचेगा एन, और नीचे क्या रहेगा, तो नीचे जो है यहाँ पर जब मैं डी कॉमन ले लेता हूँ, मान लो मैंने डी कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचेगा एम बी बटा डी, और यहाँ पर क्या बचेगा एन। इस प्रकार से चीजें बचेगी। मैंने ऊपर सी कॉमन ले लिया, नीचे डी कॉमन ले लिया। यहाँ पर बेसिक कॉमन दिमाग ही लगाना पड़ेगा आपको, ये इस प्रकार के सवालों के लिए कोई फिक्स तरीका नहीं है। अब जैसा सवाल है वैसा आपको ऑन the spot उसी समय सोचना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या कर सकते हैं। और ये सारी चीजें कैसे पता चलती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पर पता चलती है। ज़्यादा से ज़्यादा सवाल करते रहोगे तो अपना आप ऑटोमेटिकली आइडिया होना शुरू हो जाएगा कि कहाँ पर आपको क्या लिखना है। अब यहाँ पर देखो कि ये जो c बटा d है, c बटा d की जगह वैल्यू कितनी है, a बटा b है, तो ये लिख लो a बटा b, ये लिख लिया मैंने a बटा b, देखो सही है। उसके बाद में आगे ये जो चीजें लिखी हुई है इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, m इंटू ए बटा सी, और a बटा सी का मान कितना आएगा, देखो b बटा डी आएगा। अगर मैं इसको इस तरफ भेज दूं, अगर मैं इसको इस तरफ भेज दूं तो b उस तरफ चला जाएगा, तो a बटा सी का मान कितना आएगा, b बटा डी आएगा। और जब मैं इसकी जगह b बटा डी लिखूंगा तो आप देखोगे ये वाली चीज और ये वाली चीज बिल्कुल सेम हो गई और ये कट गई, ये और ये पूरा सेम हो गया और ये कट गया। तो फिर हमारा आंसर क्या हो गया, केवल यही बचा, अंदर वाला तो सब कट पिट गया, केवल यही बचा हमारे पास क्या, ए बटा बी। तो ए बटा बी यानी ऑप्शन डी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? बिल्कुल बेसिक से बताया यहाँ पर मैंने, ना हिट एंड ट्रायल ना वैल्यू पुटिंग लगाया, कराना मैं करा सकता था, लेकिन बेसिक से इसलिए करा रहा हूँ ताकि सारे आप सवाल देख सकते हो। पिछले कुछ सवाल, हर सवाल में कुछ अलग अलग चीजें लग रही है, तो वहां पर हिट एंड ट्रायल जब आप करोगे तो एक कुछ कंफर्म चीज तो पता होनी चाहिए करना क्या है। तो ये कंफर्म चीज मैंने बता दी, ठीक है। इस प्रकार से करते रहो, बेसिक से करना है जब भी अलग सवाल आ जाए। 72 नंबर क्वेश्चन देखो, ये आ गया अपन हमारे सामने, ट्राई करो एक बार। ए बटा बी बटा में माइनस का बी बटा ए, ये बराबर है एक्स अनुपात वाई के। साथ ही साथ हमें ये भी दे रखा है, तो आपको x का मान ज्ञात करना है कि वो कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो इस Ratio को थोड़ा देख लेते हैं क्या है ये। ये a बटा बी और बटा में लिखा है माइनस का b बटा ए, ये लिख दिया मैंने माइनस का b बटा ए। कहने का मतलब ये उल्टा ही तो है, ऊपर चला जाएगा ये a और ये इधर आ जाएगा b, इधर आ जाएगा माइनस। देखो इस प्रकार से हम कर सकते हैं इसको, सही है। और ये किसके बराबर है, ये बराबर है x बटा वाई के। ये x बटा वाई किसके बराबर होगा, माइनस का ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर। देखो ये x बटा वाई का मान आ गया, x बटा वाई का मान आ गया। ये उठा के आप क्या कर लो, यहाँ पर रख लो, ठीक है। ये उठा के हम यहाँ पर रख लेते हैं। और आपको एट दी एंड करना क्या है, x का मान ज्ञात करना है। तो y का तो y, सॉरी x का तो x रहने दो, y की जगह वैल्यू रख लो आप एक बार। तो y जब उस तरफ चला जाएगा, बाकी सारी चीजें जब आप इस तरफ भेजोगे तो आपको y का मान कितना मिलेगा, आपको मिलेगा बी स्क्वायर एक्स बटा ए स्क्वायर, और ये माइनस है तो माइनस लगा लो।
वाई की जगह, तो ये वाई की जगह रख लो यूं का यूं माइनस का। जब माइनस का पूरा आप यहाँ पर रखोगे तो ऑटोमेटिकली प्लस बन जाएगा और ये मिलेगा मेरे पास बी स्क्वायर बटा ए स्क्वायर और एक्स, और बराबर में कितना है ए बट्टा बी प्लस बी बट्टा ए। इसको सॉल्व करना है। देखो दोनों में एक्स कॉमन आ रहा है तो अंदर क्या बचेगा वन प्लस बी स्क्वायर बट्टा ए स्क्वायर, और सामने क्या हो गया तो सामने हो गया ए। सामने देखो जब आप नीचे ए बी एलसीएम लोगे तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा A square plus B square मिलेगा, ठीक है। एल्जेब्रा बन गया एक तरीके से, Ratio Proportion तो क्या, ये तो एल्जेब्रा के सवाल बन गए, है ना। तो यहाँ से छोटे छोटे से चीजें क्लियर होगी बस, और तो कुछ नहीं। आगे जब बढ़ोगे तो थ्योरेटिकल सवाल आएंगे Ratio Proportion के। अभी एल्जेब्रा के सवाल बन गए एक तरीके से देखा जाए तो। सवाल इन्होंने इस बुक वाले ने किसमें दे दिए, Ratio Proportion चैप्टर में दे दिए। इसको सॉल्व कर लेते हैं फटाफट और एक्स निकाल लेते हैं। देखो तो ये कितना हो गया A square plus B square बट्टा में ए बी, ठीक है, और इनटू में क्या आएगा, इसको सॉल्व कर लो। इसको पहले सॉल्व करोगे फिर जब उधर जाएगा, देखो इसको जब सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, तो ये हमारे पास मिलेगा A square plus B square बट्टा में ए स्क्वायर। मतलब इस चीज को हटा के मैं ये लिख रहा हूँ, एलसीएम लेके लिख दिया। ये ए स्क्वायर जब जाएगा तो उधर तो ऊपर आएगा, तो ये ऊपर लिख दिया, और ये पूरा का पूरा नीचे आएगा A square plus B square. आप देखोगे ये कट गया, इसके बाद ये भी कट गया, बचा क्या आपके पास ए बटा बी बचा। क्या बचा ए बटा बी बचा, यानी एक्स का मान कितना होगा ए बटा बी, यानी none of these option D. आई बात समझ में, सिंपल सा सवाल, I hope अच्छी तरीके से क्लियर है, कैलकुलेशन वगैरह सबका ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने ए स्क्वायर एलसीएम ले लिया, A square plus B square बटा में ए स्क्वायर, ठीक है, ये सारी चीजें मैंने भेज दी उस तरफ। तो ये ए स्क्वायर ऊपर गुणा में होगा, देखो ये गुणा में कर दिया और ये चीज नीचे बट्टा में जाएगी, बट्टा में चली गई, बाकी जो जो कट रहा है उनको काट दिया और ये हमारे सामने आंसर आ गया। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73 नंबर क्वेश्चन। यहाँ पर आपको क्या बोला है कि तीन रेशियोज है, ये कुछ इस प्रकार से आपस में बराबर है और सबको इसने कुछ मान लिया कि के मान लिया, ठीक है, तो आपको के का मान ज्ञात करना है। अब अगर आप देखते हो तो आपको ए प्लस बी का मान कितना मिल रहा है सी के, बी प्लस सी का मान कितना मिल रहा है आपको ए के, और सी प्लस ए का मान कितना मिल रहा है बी के। इन सबको आप जोड़ लो, इन सबको आप जोड़ लो। जब आप इन सबको जोड़ोगे तो ए और ए जुड़ गया टू ए, बी और बी जुड़ गया टू बी, सी और सी जुड़ गया टू सी। तो सबको जैसे ही मैंने जोड़ा तो टू तो कॉमन हो गया, क्या मिला A plus B plus C. जब मैं इन सबको जोड़ूंगा तो के कॉमन आ गया, अंदर क्या बचा A plus B plus C. आप देख सकते हो A plus B plus C, A plus B plus C cut गया, तो हमारे पास के का मान कितना आया, के का मान दो आया। के का मान दो आया मतलब ऑप्शन सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में। तो ये थे हमारे सवाल, हमने 73 तक के सवाल कर लिए हैं और I hope आपको सारे सवाल एक एक सवाल अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। बेसिकली इस पूरे पार्ट के अंदर हमने एल्जेब्रा वाले सवाल कर लिए एक तरीके से। एल्जेब्रा के जो सवाल है ये सारे के सारे सवाल एक तरीके से एल्जेब्रा के ही तो हुए। आपको ऐसे सवाल फिर से एल्जेब्रा चैप्टर में भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं, आगे आने वाले सवालों को हम अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। आप साथ ही साथ हिंदी वाली rs aggarwal को भी पूरी पूरी सॉल्व करते रहें, अच्छी खासी एक प्रैक्टिस हो जाएगी। Thank you very much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.